हेलो दोस्तों, आज यहां पर बात करेंगे YouTube channel keywords के बारे में। ये YouTube channel keywords होते क्या हैं और कैसे इन्हें आप अपने चैनल में ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी एसईओ रैंकिंग में कितना बड़ा ये अहम योगदान देते हैं, तो इसके बारे में आज हम डिटेल से आपको बताने वाले हैं। तो YouTube channel keywords को अच्छे से समझने के लिए हम आ चुके हैं अपने एक YouTube channel में, जिसे अभी कुछ ही दिनों पहले क्रिएट किया गया है। अब यहां पर आने के बाद लेफ्ट साइड में हमें कुछ ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहां पर एक ऑप्शन होता है सेटिंग्स का, तो सिंपली हम क्या करते हैं कि इस सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो यहां पर हमें एक चैनल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। हम क्या करते हैं कि इस चैनल के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो यहां पर हमें अपनी कंट्री दिखाई देती है, या फिर अगर नहीं आपको देखने को मिल रही तो आप इसे अपनी कंट्री सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जहां पर आपका यूट्यूब चैनल खुला है जिस भी कंट्री में। इसके बाद नीचे आकर आपको कीवर्ड्स का एक ऑप्शन दिखाई देता है। अब देखिए यहां पर क्या होता है कि आपको कीवर्ड्स डालने होते हैं अपने चैनल से रिलेटेड। जिस भी चीज के बारे में आपका चैनल होता है या फिर चैनल पर आप जैसा कंटेंट क्रिएट करते हैं उसके कुछ छोटे-छोटे जो कीवर्ड्स होते हैं, एक लाइन के या फिर एक वर्ड के, दो वर्ड के, आपको एक या दो वर्ड वाले जो कीवर्ड्स होते हैं उन्हें यहां पर फिट करना पड़ता है। तो सबसे पहले तो हम आपको यह बता देते हैं कि कैसे यहां पर आप कीवर्ड्स को डालते हैं, कैसे डालने का तरीका होता है। इसके बाद आपको यह बताते हैं कि यह आपके एसईओ रैंकिंग में कितना अहम योगदान दे सकते हैं। तो देखिए अब यहां पर कीवर्ड डालने के लिए हमने क्या किया है कि यहां पर कुछ कीवर्ड्स को लिख कर रखा है। सबसे पहले तो हमारे चैनल का जो नाम है वो स्पोर्टी फीड है, तो हमने क्या किया कि स्पोर्टी फीड नाम का एक कीवर्ड तैयार किया। हमने कुछ नहीं किया, हमने केवल स्पोर्टी फीड लिखा और उसके पीछे कॉमा लगा दिया। इसके बाद अगला जो हमारा कीवर्ड्स है वो गेम्स है। अगला कीवर्ड जो हमारा है वो स्पोर्ट्स है। सिर्फ हमने एक एक वर्ड या फिर दो दो वर्ड के यहां पर कीवर्ड रखे हुए हैं। अब ये जो सारे कीवर्ड्स होंगे ये वो कीवर्ड्स होंगे जिनके वीडियो हम अपने यूट्यूब चैनल पर बनाते हैं, यानी कि जो हमारा यूट्यूब चैनल है वो गेम से, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो इसलिए हमारा जो कंटेंट होता है वो कुछ इससे मिलता जुलता होता है। तो हमें क्या करना है कि ऐसे ही कुछ कीवर्ड्स को लिख लेना है। आपको जितना भी लिखना है, दस, बारह, पंद्रह, बीस, जितना भी आपका कीवर्ड्स है आप उससे आसानी से यहां पर लिख लीजिए। इसके बाद हमने क्या किया कि जो हमारा कीवर्ड्स लिखा हुआ था इसे हमने यहां से कॉपी कर लिया, ठीक है। कॉपी करने के बाद क्या है कि हमने यहां पर लाकर इसे पेस्ट करना है। अगर आप कॉपी नहीं करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहां पर एक तरीका होता है कि जैसे आपको कोई भी यहां पर कीवर्ड्स आपने लिखा, ठीक है, जैसे मैंने यहां पर स्पोर्टी फीड लिखा, ठीक है, स्पोर्टी फीड लिखने के बाद आपको सिंपली क्या करना है कि इसके पीछे कॉमा लगा देना है। अब जैसे आप कॉमा लगाओगे तो देख सकते हो कि यहां पर यह कीवर्ड बन गया। तो ऐसे करके अगर आपको गेम्स लिखना है, ठीक है, तो आप गेम्स लिखना और गेम्स लिखने के पीछे कॉमा लगा देना। तो जितने भी आपके कीवर्ड्स जो भी आप लिखना चाहते हो यहां से लिख भी सकते हो और उसके पीछे कॉमा लगाकर एक जो कीवर्ड है उसे बना भी सकते हो। लेकिन हमने क्या किया कि इनको हम यहां से हटा देते हैं और हमने जो यहां से कॉपी किए हुए हैं सबके पीछे कॉमा लगा मिलेगा आपको। और यहां से जितना भी हमारा कॉपी किया हुआ था, अब यहां पर आकर क्या करते हैं कि हम जितने भी कीवर्ड्स हैं उन सभी को यहां पर पेस्ट कर देते हैं। तो देखिए जैसे हमने उन सभी को पेस्ट किया, सभी के पीछे कॉमा था, तो देखिए इतने सारे हमारे यहाँ पर कीवर्ड हमने इसमें ऐड कर दिए। आप देख सकते हो कि जिन सभी के पीछे हमारा कॉमा लगा था वो सारे के सारे यहाँ पर कीवर्ड्स बनकर आ चुके हैं। स्पोर्टी फीड हो गया, गेम्स हो गया, स्पोर्ट हो गया, पबजी हो गया, बैटल ग्राउंड्स हो गया, ठीक है। तो गेमिंग और स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो उसके रिगार्डिंग जितने भी हमारे कीवर्ड्स बनते हैं जो लोग यहाँ पर आकर सर्च करते हैं, तो हमने क्या किया यहाँ पर लिख दिया। एक बात आपको मैं यहां पर और बताना चाहूंगा कि जो ये कीवर्ड्स आप लिखोगे इसमें अपने यूट्यूब चैनल का जो नाम है उसे जरूर इंक्लूड कर देना। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि इन कीवर्ड्स में अगर आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम इंक्लूड करते हो, बहुत बार क्या होता है कि जब आप नया एक यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हो तो आपका चैनल सर्च में नहीं आता है। मतलब अगर आप यूट्यूब पर जाकर अपने चैनल के नाम को सर्च करते हो तो वहां पर आपका चैनल देखने को नहीं मिलता है, बाकी जो भी चैनल्स होते हैं वो वहां पर आ जाते हैं। तो ऐसे में क्या करना है आपको कि आपको क्या करना है कि जो अपने चैनल का कीवर्ड है, एक बार अपने चैनल के कीवर्ड को लिखकर वहां पर अगर टाइप कर दोगे तो दो तीन दिन बाद जो आपका चैनल है वो सर्च में आने लगेगा। अब जैसे यहां पर हम कीवर्ड को टाइप कर लेते हैं, उसके बाद नीचे सेव का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए अब वापस से हम उसी जगह पर चलते हैं और अब आपको यह बताते हैं कि ये जो कीवर्ड्स हैं ये आपके एसईओ में कितना अहम योगदान देते हैं आपके चैनल और वीडियो को बूस्ट करने के लिए। तो देखिए एक्चुअली होता क्या है कि यहां पर आपने बहुत सारे कीवर्ड डाले। सबसे पहला जो फैक्ट होता है यहां पर कि देखिए अगर आपका यूट्यूब चैनल सर्च में नहीं आ रहा है जब आप सर्च करते हो, और जब भी कोई नया यूट्यूब चैनल बनाया जाता है तो रियल में वो सर्च में नहीं आता है। अगर यूट्यूब पर कोई उस चैनल को सर्च करेगा, अगर आप खुद सर्च करोगे तो वो चैनल आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यहां पर क्या होता है कि अपने यूट्यूब चैनल को सर्च में लाने के लिए हम यहां पर आकर अपने YouTube channel का एक दो कीवर्ड डाल देते हैं, उसका नाम डाल देते हैं, जिससे क्या होता है कि यहां से सर्च में हमारा YouTube channel आने लगता है। अब यहां पर देखिए वीडियो पर कितना बड़ा इफेक्ट डालते हैं कीवर्ड। अब देखिए एक्चुअली होता क्या है कि आप जो वीडियो होता है उस वीडियो में तो पूरा एसईओ करते ही हो, क्या करते हो कि आपको मेटा डेटा पूरा डालते हो, आप टैग डालते हो, उसमें कोई कीवर्ड डालते हो, आप टाइटल लिखते हो वीडियो का, डिस्क्रिप्शन डालते हो, वहां पर आप कई तरह के टैग वगैरह यूज करते हो। लेकिन होता क्या है कि अगर आपके चैनल के जो कीवर्ड है, अगर उसमें भी आपका कोई कीवर्ड जो होगा वो कहीं ना कहीं आपके जो मेटा डेटा है, यानी कि आपके वीडियो में जो आपने टाइटल, डिस्क्रिप्शन या फिर टैग को यूज किया है, अगर कहीं उससे थोड़ा बहुत मिल जाता है। जैसे मैंने अपने वीडियो में, अगर मैं वीडियो कोई बनाता हूं पबजी के ऊपर अगर बनाया, बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया के ऊपर बनाया, तो मैं क्या करूंगा कि अपने टाइटल में डालूंगा battle grounds mobile India latest update, ऐसा कुछ करके, ठीक है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन में आकर बैटल ग्राउंड्स वगैरह लिखूंगा, टैग में जो आऊंगा, वहां पर भी आकर कुछ बैटल ग्राउंड जैसा लिखूंगा। इसके बाद हमारा जो टैग होगा, उस जो कीवर्ड होंगे सॉरी, उस कीवर्ड में भी आप देख सकते हो कि यहां पर बैटल ग्राउंड्स मिल रहा है। तो ऐसे में क्या होगा कि जो हमारा वीडियो होगा, जब भी कोई बैटल ग्राउंड्स अपने सर्च टाइप करके यूट्यूब पर और सर्च करेगा बैटल ग्राउंड्स, ठीक है, या battle grounds mobile India game या कुछ भी लिखकर सर्च करेगा, तो हमारा जो बैटल ग्राउंड्स है चार जगह उसे मैच करेगा। एक आपका जो टाइटल होगा उसमें मैच करेगा, दूसरा डिस्क्रिप्शन और तीसरा टाइटल, और फिर चौथी जगह हमारी बन जाएगी यूट्यूब का कीवर्ड। इसके बाद क्या होगा कि जब यूट्यूब चैनल के कीवर्ड में भी वही चीज हमारी थोड़ी बहुत मैच कर जाएगी, तो डेफिनेटली आपका जो ये वीडियो होगा, ये वीडियो सर्च रैंकिंग में सबसे टॉप पर दिखना शुरू हो जाएगा। तो यहां से आप की जो सर्च रैंकिंग है उसमें काफी बड़ा आप इंप्रूवमेंट कर सकते हो। आपने देखा होगा कि जब भी कोई यूट्यूब पर वीडियो सर्च करता है, जैसा आपका टाइटल या फिर कीवर्ड होता है, तो आपका वीडियो फर्स्ट नंबर पर नहीं आता है, बल्कि हो सकता है कि काफी नीचे आपका वीडियो दिखाई दे। लेकिन यहां से क्या होता है कि आपका एसईओ अगर बेस्ट है, उसके बाद अगर आपने कीवर्ड कुछ ऐसे डाल के रखे हुए हैं, तो डेफिनेटली फिर आपका जो चैनल है, वो जो वीडियो आप अपलोड करोगे उस पर, तो वो वीडियो अगर कोई भी कीवर्ड यहां से मैच कर जाता है चैनल के कीवर्ड से, तो डेफिनेटली फिर आपका वो वीडियो यूट्यूब सबसे आगे लेकर रखता है। तो यहां से क्या होता है कि आपके एसईओ के ऊपर बहुत बड़ा फर्क पड़ सकता है। तो डेफिनेटली सभी लोग यही रिकमेंड करते हैं कि आप अपने जो यूट्यूब चैनल का कीवर्ड्स है वहां पर आइए और वहां पर बहुत सारे जो कीवर्ड्स हैं उन्हें यहां पर फिल कीजिए, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ट्यूटोरियल पसंद आया होगा और ऐसे करके डेफिनेटली आपका चैनल जरूर बूस्ट हो जाएगा। तो अगर आपको ट्यूटोरियल पसंद आया हो तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो आज के ट्यूटोरियल में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।